हेलो दोस्तों, मेरा नाम है प्रतीक और स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं कि अगर आप IndusInd bank का Indus mobile application use करते हो और उसमें आपको QR code स्कैन करके पेमेंट कैसे करना है, ये इसके स्टेप्स जानना है, तो आज का वीडियो आप पूरा देख सकते हो। शॉर्ट सा वीडियो होने वाला है, सिंपल सा वीडियो होने वाला है और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बिना किसी देरी के जल्दी से वीडियो स्टार्ट कर देते हैं। तो Indus Mobile एप्लीकेशन में QR code स्कैन करके पेमेंट करने के लिए सबसे पहले हमें यहाँ पे Indus mobile application open कर देना है। एप्लीकेशन ओपन करते ही कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको आपके स्क्रीन के ऊपर देखने मिल जाएगा दोस्तों। तो यहाँ पे होम स्क्रीन के ऊपर आप देख सकते हो, यहाँ पे व्यू अकाउंट बैलेंस, आपको अगर बैलेंस चेक करना हो तो उसके ऊपर टैप कर सकते हो और यहाँ पे आपको और भी मल्टीपल ऑप्शंस देखने मिल जाएंगे। और scan and pay करने के लिए आप यहीं पे scan and pay का ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हो, तो उसके ऊपर टैप कर देना है। तो scan and pay के ऊपर क्लिक करते ही यहाँ पे नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे एक आपको मैसेज देखने मिल जाएगा, स्कैन विद कैमरा आप पढ़ सकते हो। आपको सिंपली गॉट it के ऊपर क्लिक करके आगे बढ़ जाना है। तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पे कैमरा जो है QR code ढूंढ रहा है, बट अभी जो है विजिबल नहीं होगा। तो यहाँ पे जो है ये एरिया है जिसपे QR code स्कैन करना है। तो आपको जल्दी से मैं एक QR code स्कैन करके बता देता हूँ आगे के स्टेप्स। तो दोस्तों अभी स्क्रीन के ऊपर आप देख सकते हो यहाँ पे एक QR code मैंने ओपन करके रखा हुआ है। तो यहाँ पे ये QR code जो है Indus Mobile एप्लीकेशन में स्कैन करके आगे की प्रोसीजर बता देता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों QR code successfully scan होने के बाद यहाँ पे पेमेंट डिटेल्स वाला पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे सिंपली आप चेक कर सकते हो जिस जिनका QR code मैंने स्कैन किया था उनका डिटेल्स यहाँ पे आ जाएगा और अमाउंट आपको जो भी ट्रांसफर करना है वो आपको यहाँ पे एंटर करके एंड में पे के ऊपर क्लिक कर देना है। तो फॉर एग्जाम्पल अभी यहाँ पे मैं हंड्रेड रुपीज का अमाउंट जो है एंटर कर देता हूँ और ओके के ऊपर क्लिक कर दूंगा। सारी डिटेल्स एक बार चेक कर लीजिए और फिर पे के ऊपर क्लिक कर दीजिए। पे के ऊपर क्लिक करने के बाद ये आपको बायोमेट्रिक के लिए पूछेगा या फिर जो भी पैटर्न आपने रखा है एप्लीकेशन में वो आप एंटर करके आगे बढ़ सकते हो। तो यहाँ पे दोस्तों नेक्स्ट ऑप्शन आ जाएगा पे के ऊपर क्लिक करने के बाद अकाउंट टू डेबिट। तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हो, यहाँ पे पूछ रहा है कि पे थ्रू यूपीआई, तो आपको सिंपली यूपीआई से पे करना है तो यहाँ पे क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पे कंफर्मेशन का पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो जिनको हम पैसा ट्रांसफर कर रहे हैं उनका नाम है, UPI Id होगा उनका, जितना अमाउंट हम ट्रांसफर कर रहे हैं वो आपको यहाँ पे विजिबल हो जाएगा। और एंड में सारे डिटेल्स चेक करने के बाद, कंफर्म करने के बाद पे के ऊपर क्लिक कर दीजिए। तो यहाँ पे पे के ऊपर क्लिक करते ही यहाँ पे ऑथेंटिकेशन के लिए आएगा, यानी कि जो भी आपने पैटर्न सेट किया है वो आपको यहाँ पे सिंपली पैटर्न ड्रॉ करके आपको पेमेंट सक्सेसफुल कर देना है। तो आपको मैं जल्दी से बता देता हूं।
तो पेमेंट सक्सेसफुली ट्रांसफर होने के बाद यहाँ पे देख सकते हो सक्सेसफुल का मैसेज आपको आ जाएगा और यहाँ पे आप देख सकते हो स्क्रीन के ऊपर भी मैसेज आ चुका है कि पेमेंट सक्सेसफुल हुआ है। और यहाँ पे आप डिटेल्स चेक कर पाओगे दोस्तों। यहाँ पे फिर से एक बार जिनको पैसा ट्रांसफर किया है उनका नाम, यहाँ पे अमाउंट और जो भी ट्रांसफर का जो भी रेफरेंस नंबर है, जो भी ट्रांजैक्शन का रेफरेंस नंबर है वो आपको यहाँ पे विजिबल हो जाएगा। और यही सिंपल स्टेप्स थे दोस्तों जिन्हें फॉलो करके आप Indus Mobile एप्लीकेशन में scan and pay कर सकते हो। तो बस दोस्तों यही था आज की इस वीडियो में। वीडियो अगर आपको पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो मैं आप सभी से मिलूंगा अपनी अगली वीडियो में। धन्यवाद।